JTC holidays प्रस्तुत करता है Madhya Pradesh bus package. Package seven night और एट डेज का है। इसमें इंदौर, पंचमढ़ी, पिपलिया, उज्जैन और ओमकारेश्वर जैसे डेस्टिनेशंस शामिल हैं। गुजराती, पंजाबी और जैन भोजन। Two by two AC, non AC sleeper bus. प्रतिदिन एक पानी की बोतल प्रति सीट। hotel में ठहरें पर फैमिली। यात्रा के दौरान नाश्ता। यात्रा के दौरान दोपहर का भोजन। यात्रा के दौरान रात का भोजन। यात्रा के दौरान मिठाई। बस राजकोट से दोपहर 12 बजे, अहमदाबाद से शाम 5 बजे और बड़ौदा से रात 8 बजे चलेगी। रात की यात्रा इंदौर के रास्ते में। डे टू इंदौर के sightseeings. ओंकारेश्वर शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है जो खंडवा शहर के पास मांधाता में स्थित है। यह शिव के बारह श्रद्धेय ज्योतिर्लिंग मंदिरों में से एक है। इंदौर के बाजार में खरीदारी। रात्रि रोकान इंदौर में। डे थ्री इंदौर से पंचमढ़ी के रास्ते में झील किनारे मंदिर जहां चौदहवीं सदी के हिंदू संत की कब्र है और भक्तों के लिए पवित्र जगह है। मांडवगढ़ धार जिले के वर्तमान मांडव क्षेत्र में एक प्राचीन शहर है। इंदौर से लगभग 100 किलोमीटर दूर एक चट्टानी चौराहे पर बसा यह किला शहर अपनी वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। रात की यात्रा पंचमढ़ी के रास्ते में। डे फोर पंचमढ़ी के sightseeings. रजत प्रताप जलप्रपात तीन सौ इक्यावन फीट की ऊंचाई वाला एक घोड़े की पूंछ वाला जलप्रपात है। सूर्य के प्रकाश में पानी चांदी जैसा दिखाई देता है, इसलिए इस झरने को प्रतिष्ठित नाम दिया गया है। जलवतरण के रूप में भी जाना जाता है। डचेस फॉल्स एक बारहमासी धारा है जो लगभग 100 मीटर की ऊंचाई से एक राजसी गर्जना पैदा करती है। अप्सरा विहार पचमढ़ी में एक छोटा और सुंदर जलप्रपात है जिसके तल में एक छिछला कुंड है। यह पांडव गुफाओं के पास है। इसे फेयरी पूल भी कहा जाता है। महादेव हिल्स मध्य भारत के मध्य प्रदेश राज्य में पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। पहाड़ियां सतपुड़ा रेंज के उत्तरी भाग में स्थित हैं। चौरागढ़ एक छोटी सी पहाड़ी है और इसकी चोटी पर एक मंदिर है। आउटिंग के लिए बहुत अच्छी जगह है। हरियाली से भरपूर और प्रकृति के बीच में। रीछगढ़ पचमढ़ी की सबसे बड़ी प्राकृतिक गुफाओं में से एक। रीछ भालू के लिए खड़ा है और गुफा को भालू के लिए जगह कहा जाता है। गुप्त महादेव काफी संकरी लेकिन 40 फीट लंबी गुफा है, जहां दुबले और छोटे बगल में होने के कारण एक बार में केवल एक व्यक्ति प्रवेश कर सकता है। रात्रि रोकान पंचमढ़ी में। डे फाइव पंचमढ़ी के sightseeings. पांडव गुफाएं पचमढ़ी में एक छोटी सी पहाड़ी में पांच गुफाओं का एक समूह है। ऐसा माना जाता है कि पांडवों ने अपने वनवास के दौरान इन गुफाओं में शरण ली थी।
माउंट धूपगढ़ या धूपगढ़ महादेव पहाड़ियों का सबसे ऊंचा स्थान है। इसकी ऊंचाई एक हज़ार तीन सौ बावन मीटर है। बी फॉल्स पचमढ़ी में एक खूबसूरत झरना है। इसे जमुना प्रपात भी कहते हैं। यह पचमढ़ी घाटी के लिए पीने का पानी उपलब्ध कराता है। जटाशंकर पचमढ़ी के उत्तर में स्थित एक प्राकृतिक गुफा और हिंदू मंदिर है। जटाशंकर एक गहरी घाटी में स्थित है जिसके ऊपर विशाल शिलाखंड हैं। जानवरों और पौधों को समर्पित छोटा संग्रहालय जिसमें स्थानीय वन्यजीवों को दर्शाने वाली आदमकद मूर्तियां हैं। पचमढ़ी में चिल्ड्रन पार्क, जम्बू द्वीप, बाघ और शाकाहारियों की खोज के लिए प्रसिद्ध। रात्रि रोकान पचमढ़ी में। डे सिक्स पचमढ़ी से उज्जैन के रास्ते में भेड़ाघाट उच्च मार्बल की चट्टानों के लिए प्रसिद्ध है जो एक घाटी बनाती है जिसके माध्यम से नर्मदा नदी बहती है। पंचवटी घाट से भेड़ाघाट तक 22 किलोमीटर के रास्ते पर सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक मोटरबोट पर सवारी का आनंद लिया जा सकता है। पूरा रास्ता बहुत ही मनोरम है। रोपवे झरने के ठीक ऊपर से गुजरता है और आपको शानदार गिरावट के सबसे नज़दीकी और व्यापक दृश्यों में से एक प्रदान करता है। रात की यात्रा पचमढ़ी से उज्जैन के रास्ते में। डे सेवन उज्जैन के sightseeings. महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है और बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, तीर्थस्थल जिन्हें शिव का सबसे पवित्र निवास कहा जाता है। काल भैरव मंदिर भारत के मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में स्थित एक हिंदू मंदिर है। यह शहर के संरक्षक देवता काल भैरव को समर्पित है। यह हिंदू धर्म की पवित्र नदियों में से एक है। उज्जैन का पवित्र शहर इसके पूर्वी तट पर स्थित है। रात्रि रोकान उज्जैन में नाश्ता करने के बाद घर वापस। JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।